नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का Gujarat women versus Mumbai Indians women के MPL Opinio के इस वीडियो में। तो गुरु एज यूजुअल अपने इस वीडियो में हम लोग दोनों टीमों का एनालिसिस करने वाले हैं कि भैया ऑन द पेपर कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम कमजोर है, किसके जीतने के चांसेस ज्यादा हैं, और उससे भी बड़ी बात और खास बात कि दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन देखेंगे। उससे भी अच्छी बात कि भैया हम लोग इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं मुंबई इंडियंस के जो अपना इंपैक्ट इस मुकाबले में डाल सकते हैं, वहीं गुजरात की तरफ से कौन ऐसे खिलाड़ी हैं जो गुजरात को दूसरी जीत WPL 2024 का दिला सकते हैं। इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे और यह भी देखेंगे कि कैसे कैसे सवाल आप इस मुकाबले से संबंधित MPL Opinio पे पा सकते हैं और उनका कितने आसानी से जवाब देकर आप खूब सारे पैसे अपने झोली में डाल सकते हैं। लेकिन गुरु, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर्स से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन की घंटी दबाना मत भूलिएगा। आते हैं, आपका ज्यादा समय नहीं लेते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में, यानी कि match analysis. अगर हम बात करें पिच रिपोर्ट की तो अरुण जेटली स्टेडियम जो दिल्ली की है, अब धीरे धीरे भैया यहां पर एवरेज स्कोर बनने लगा है। पहले दो मुकाबलों में तो खूब सारे रन बने थे, 190 तक आसानी से टीमें पहुंच जाया करती हैं, जाया करती थी, लेकिन अब यहां पर 150 बनाना मुश्किल हो चला है। स्पिनर अच्छा खासा प्रभावशाली दिख रहे हैं, लेकिन यहां पर यह भी रहेगा कि जो भी, जो भी खिलाड़ी अपने आप को समय देगा, जो भी बल्लेबाज अपने आप को समय देगा, वो अच्छा खासा स्कोर कर सकता है। इसलिए आप score in the range of 150 to 160 देखेंगे इस पिच पर। अब वो वाला स्कोर नहीं देखेंगे जो शुरुआती दो मुकाबले में 190 190 देख रहे थे, वैसा कुछ नहीं होने वाला है। यहां पर स्पिनर कारगर साबित होते हुए धीरे-धीरे मुकाबलों में इस पिच पर दिख, दिख रहे हैं, क्योंकि पिछले ही मैच में देखेंगे 160, इससे पिछले जो यूपी वर्सेस डीसी के बीच हुआ वहां पर यूपी एक रन नहीं बना पाई। तो भैया यहां पर अब पिच अपना मिजाज दिखा रही है। अब बात करें संभावित 11 खिलाड़ियों की सूची की मुंबई इंडियंस के, तो यहां पर तब्दीली नहीं करनी चाहिए क्योंकि लगातार मुकाबले जीतती हुई आ रही हैं। इस संस्करण में दो मुकाबले मुंबई हारी है, लेकिन उसके बाद जो परफॉर्मेंस रहा है वो बहुत ही शानदार, बहुत ही जानदार। पिछले मुकाबले में इन्होंने कमबैक किया, यूपी को हराया, अपना टॉप थ्री में लगभग जगह सुनिश्चित कर लिया है। अब पहले नंबर की लड़ाई है एमआई और डीसी के बीच। देखते हैं ये मुकाबला अगर एमआई जीतती है तो भैया वो टॉप करने के ग्रुप में कंटेंडर भी हो जाएंगे। आ जाते हैं players to watch out में कि कौन-कौन से प्रमुख खिलाड़ी हैं। तो सबसे पहले मेन बल्लेबाजों की बात करें तो Hayley Matthews, Nat Sciver Brunt, Amelia Kerr, Yastika Bhatia, Harmanpreet Kaur. लेकिन इसमें जो सबसे नोटिसेबल चीज आपको बताते चलूं कि हैली मैथ्यूज का फॉर्म नहीं चल रहा है। वहीं यास्तिका भाटिया मैथ्यूज से ज्यादा कारगर साबित हो रही हैं, ज्यादा इफेक्टिव पावर प्ले के ओवर में बल्लेबाजी कर रही हैं और अच्छे गति से रन भी बना रही हैं। मुख्य स्पिनरों की बात करें तो इनकी जो सबसे प्रमुख स्पिनर हैं वो कौन है? एमिला कर, दूसरी साइका इशाक और हेली मैथ्यूज साथ दे देंगी, बहुत अच्छी स्पिनर आप नहीं कहेंगे। एमिला कर और साइका इशाक इनकी प्रमुख स्पिनर है। मेन पेसर्स में नेट सीवर ब्रंट और सबनीम इस्माइल। आप भी जान रहे हैं कि सबनीम इस्माइल भैया बहुत ही छाप छोड़ रही हैं WPL 2024 में, अपने गति से बड़े बड़े दिग्गज खिलाड़ियों को भैया छका रही हैं। डेथ ओवर्स की बात करें तो एमिला कर कंफर्म्ड है, नेट सीवर ब्रंट या फिर दूसरा ऑप्शन कौन होगा? सबनीम इस्माइल। अगर सबनीम इस्माइल पावर प्ले के ओवरों में अपना चार ओवर नहीं खत्म करती हैं, एक ओवर उनका बचा रहेगा तो वो ऑपरेट करेंगे, नहीं तो नेट सीवर ब्रंट दूसरी खिलाड़ी हैं जो कि डेथ ओवर में गेंदबाजी कर सकती है। तो ये तो भैया मुंबई इंडियंस के खिलाड़ियों का एनालिसिस हुआ, देख लिया हमने कौन कौन से मुख्य बल्लेबाज हैं, मुख्य गेंदबाज, मुख्य spinner, players to watch out. अब आ जाते हैं गुजरात वीमेन्स की टीम की बात करें इनके WPL 2024 के सफर की, तो भैया एक मुकाबला सिर्फ जीता है। पिछले मुकाबले में आरसीबी को बड़ी हार थमाई थी। तो आपको भी पता है कि अगर कोई टीम पूरे संस्करण के खेले गए पांच मुकाबले में एक मुकाबला जीता हो तो अपने प्लेइंग इलेवन में कोई छेड़छाड़ नहीं करना चाहेगा, उसी प्लेइंग इलेवन के साथ यहां पर उतरने वाली है, कोई भी बदलाव आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। players to watch out में आ जाए, मुख्य बल्लेबाजों की बात करें तो आपने पिछले मुकाबले में देखा कि इनकी कप्तान जब चली सीना तान, तभी जाकर इनका कायाकल्प हुआ। 199 स्कोर बोर्ड पे लगा, बेथ मूनी का शानदार अर्धशतक की पारी आई थी। वहीं उनका साथ कौन दिया, दिया था? लॉरा उल्फार्ट। तो भैया इन दोनों खिलाड़ियों ने जब जोरदार शानदार जानदार प्रदर्शन किया तब जाकर लगा कि इनके बल्लेबाजी में दमखम है। तो बेथ मूनी का चलना बहुत ही जरूरी है इस टीम के लिए, क्योंकि जब कप्तान लीड फ्रॉम द फ्रंट करती हैं तो बाकी खिलाड़ियों का भी मनोबल बढ़ता है। तो मुख्य बल्लेबाजों में बेथ मूनी, फिर उसके बाद एलिस गार्डनर, लॉरा उल्फार्ट और लिचफील्ड को उसमें आप जोड़ सकते हैं। वहीं बात करें मेन स्पिनर्स में तो गार्डनर, तनुजा कानवर, स्नेह राणा, जिसमें सबसे प्रमुख स्पिनर इनकी गार्डनर हैं, तनुजा कानवर भी उतनी इफेक्टिव नहीं दिख रही हैं। मेन पेसर्स में के ब्राइसे, मेघना सिंह, हाँ मेघना सिंह बहुत ही इफेक्टिव इस बार दिख रही हैं, विकेट्स निकाल रही हैं पावर प्ले के ओवरों में। डेथ ओवर्स में आपको ए गार्डनर और मेघना सिंह ऑपरेट करती हुई दिखेंगी। अब आ जाते हैं कुछ सवालों के ऊपर कि भैया आप कैसे कैसे सवाल MPL Opinio पर इस मुकाबले से संबंधित पा सकते हैं। अगर हम बात करें पहले सवाल की तो भैया will Mumbai score more fours than Gujarat in the match? तो मुंबई के पास चौके मारने वाले खिलाड़ी बहुत ज्यादा है, गुजरात के पास भी चौके मारने वाले ही खिलाड़ी हैं। चाहे हम बेथ मूनी की बात करें, चाहे लॉरा उल्फार्ट की बात कर लें, चाहे लिचफील्ड की बात कर लें, ये जो खिलाड़ी हैं चौके में डील करती हैं, लेकिन ज्यादा चौके मारने के चांसेस किसके हैं? मुंबई इंडियंस के बल्लेबाजों के। यास्तिका भाटिया वो फॉर्म में चौके मारती हैं, हेले मैथ्यूज भी अच्छे खासे चौके मारती हैं, फॉर्म उनके साथ नहीं है जरूर, लेकिन अगर टिकेंगी तो चौके मारेंगी। नेट सीवर ब्रंट अच्छे खासे चौके मारेंगी, लंबी पारी खेल सकती हैं। फिर हरमनप्रीत कौर वो भी लंबी पारी खेल सकती हैं। एक नया सितारा उभरा है एस संजना, वो भी अच्छा खासा चौका मार सकती हैं। तो भैया ये जो नामचीन खिलाड़ी हैं मिडिल ऑर्डर में एमिला कर भी आपको मिल जाएंगी। तो ये जो मजबूती है नंबर ऑफ प्लेयर्स चौके मारने के ज्यादा किसमें है? मुंबई इंडियंस में, जिस वजह से मैं अपने एनालिसिस के हिसाब से यस इसका स्कोर लगाऊंगा, प्राइस सेट करूंगा, क्वांटिटी खरीद लूंगा और भैया अपना ओपिनियन ट्रेड कर दूंगा। अगर हम दूसरे सवाल पे आए तो Mumbai to win the match versus Gujarat, तो मुंबई ऑन द पेपर बहुत ही मजबूत है गुजरात के मुकाबले। मुंबई का फॉर्म उनके साइड है, हालांकि गुजरात जरूर पिछले मुकाबले में आरसीबी को हरा कर आई है, लेकिन गुजरात की गेंदबाजी में वो दमखम नहीं है। वहां पर आपको मेघना सिंह दिखेंगी, लेकिन कंसिस्टेंटली मेघना सिंह परफॉर्म करेंगी कि नहीं करेंगी किसी को नहीं पता। एलिस गार्डनर उनकी प्रमुख स्पिनर हैं, तो आप सोच लीजिए कि इनकी गेंदबाजी में कितना दमखम है। तो मुंबई के बल्लेबाज इनके ऊपर जरूर दबाव बनाएंगे। तो मेरे हिसाब से गुरु मुंबई इंडियंस ये मुकाबला जीतनी चाहिए। प्राइस इसका सेट करेंगे, इसका आंसर यस करेंगे और उसके बाद क्वांटिटी खरीदकर अपना ओपिनियन ट्रेड कर देंगे। सवाल नंबर तीन, will Mumbai score more sixes than Gujarat in the match? Gujarat के पास एक छक्के मारने वाला खिलाड़ी है एलिस गार्डनर। वहीं मुंबई इंडियंस की बात करें तो हैली मैथ्यूज भी छक्के मार लेती हैं, आजकल यास्तिका भाटिया मार रही हैं, फॉर्म में आ जाती हैं तो हरमनप्रीत कौर भी छक्के मारती हैं। तो भैया नेट सीवर ब्रंट को कौन भूल सकता है, वो भी एटविल छक्के मारती हैं। तो मुंबई के पास छक्के मारने वाले खिलाड़ी ज्यादा हैं। वहीं बेथ मूनी की बात करें या फिर लिचफील्ड की बात करें या लॉरा उल्फार्ट की बात करें, ये जितने खिलाड़ी हैं चौके में डील करते हैं गुरु। उसके बाद गार्डनर जरूर छक्के मारती हैं, लेकिन एक खिलाड़ी का तुलना आप पांच छह खिलाड़ियों से नहीं कर सकते हो, जिस वजह से मुंबई ज्यादा छक्के मारेगी। प्राइस सेट करेंगे, यस इसका आंसर करेंगे, क्वांटिटी खरीद लेंगे और अपना ओपिनियन ट्रेड कर देंगे। तो ऐसे कुछ आसान सवाल आप MPL Opinio पर पाएंगे, जिसका आप आसानी से उत्तर अपने match analysis के जरिए जैसे मैंने की दिया वैसे दे सकते हैं। हालांकि ये जो जितने आंसर मैंने दिए वो सिर्फ और सिर्फ मेरे ओपिनियन के बेसिस पर दिए। आप यहां पर जाइएगा अपने ओपिनियन के बेसिस, अपने match analysis के बेसिस भैया क्वेश्चंस के आंसर दीजिएगा और अगर जीतेंगे तो खूब सारे पैसे आपकी झोली में आ जाएंगे। अब एक नजर डाल लेते हैं कि MPL Opinio पे खेले क्या। कहेंगे कि गुरु आपने इतना चर्चा कर लिया कि ये ये क्वेश्चन है, ये ये एनालिसिस है, पर खेलें कैसे? तो खेलें ऐसे कि जो भी मुकाबले में आपको इन्वेस्टमेंट करना है उसको सेलेक्ट कर लेना है। जब आप सेलेक्ट करके अंदर चले जाएंगे तो कुछ इस तरीके के सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाएंगे, उसका यस और नो में आपको आंसर दे देना है। बात करें दूसरे स्टेप की तो आपको उसी क्वेश्चन का प्राइस सेट कर लेना है। प्राइस पॉइंट फाइव से लेकर 9.5 के बीच आप सेट करेंगे। फिर नंबर ऑफ शेयर्स उस क्वेश्चंस के खरीद लेने हैं, number of shares into the price, उतने क्वांटिटी यानी उतना अमाउंट आपके झोली में अगर आपका ओपिनियन सही रहा तो आ जाएगा। ये जो चौथा चीज आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है वो ये दिखाई देगा कि कितने ओपिनियन आपके प्लेस्ड हुए और कितने अनप्लेस्ड हैं। जो भी अनप्लेस्ड ओपिनियन है आप उनको कैंसिल कर सकते हैं या फिर एग्जैक्ट अपोनेंट मिलने का वेट कर सकते हैं। और जो प्लेस्ड ओपिनियन है गुरु उसको आप कभी भी सेल कर सकते हैं अगर आपका ओपिनियन आपके हिसाब से नहीं चल रहा है तो उसको सेल कर सकते हैं, लेकिन वहां पर घाटा थोड़ा बहुत उठाना पड़ेगा। तो ये पूरा स्टेप रहा कि कैसे MPL Opinio पे खेलें, कैसे इन्वेस्टमेंट करें, क्या match analysis है, दोनों टीमों का संभावित ग्यारह क्या है, इन सभी बातों पर हमने चर्चा कर लिया। अगर आपको हमारे ये पूरा, हमारा ये पूरा इंफॉर्मेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन की घंटी दबाना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले रिपोर्ट में, मतलब अगले अपने वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।